तो इंडियन सूपर लिग फॉलो करने जा रहा है गैस टॉप इउरोपियन लिग्स जैसा की ला लीगा प्रीमेर लिग और बूंदेस लीगा की तरह वेकेंट्स फिक्स्चर इसके इलावा सिक्स टीमों का न्यू प्लिओप्स फॉर्मेट में कैसे ISL टीम सेमी फाइनल के लि जहाँ पर आप साइन अप करते ही 200% का वेलकम बोनस जिट सकते हो इसके इलावा 1000 का डिपोजिट पर आपको 3000 कैश ब्याग भी मिल सकते है साथ में क्रिकेट और फुटबॉल का मैच प्रेडिक्शन करके भी आप इसमें आर्निंग कर सकते हो क्रिकेट और फुटबॉल के साथ मल्टिपल स्पोर्स भी इसमें शामिल है और आप अपना जीता हुआ पैसा जब चाहो अपने मर्जी से पेटियम या फिर ब्यांक एकाउंट में विड्रो भी कर सकते हो इसमें 24-7 का कस्टोमर सर्वीज है तो कोई प्रॉबलम भी नहीं होगा और इसके लिए आपको सिर्फ अपना मोबाइल नंबर एंड पासवाइड से रेजिस्टर करना होगा तो जिनने भी स्पोर्ट्स में इंट्रेस्ट है एक बर किस्मा को डाउनलोड जरूर कर लेना लिंक इजी ने पिन कमेंट तो FSDL ने ये बात ओफिशियली कह दिया है कि इस सीजन से चार नहीं बलकि 6 टीमों के साथ ISL का प्ले आप्स खेला जाएगा 6 टीम प्ले आप्स के लिए क्वालिफाई करेंगे इन में से लिग टेबिल का नमबर 1 और नमबर 2 पर जो टीम होंगे वो डिरेक्ट सेमिफाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएगे और 3, 4, 5 और 6 प्लेज का जो टीम है उनके बीच Eliminator के through the remaining team semi-final में पहुचेंगे तो Eliminator 1 खेला जाएगा गाइस 3rd place वसे 6th place टीम के बीच और Eliminator 2 खेला जाएगा 4th place वसे 5th place टीम के बीच उसके बात जो semi-final है वो इन दोनों Eliminator का winner और league table का 1st and 2nd place टीमों को लेकर home and away fixture में खेला जाएगा जहाँ पर semi-final 1 1st place टीम वसेश Eliminator 2 का winner और semi-final 2 खेला जाएगा 2nd place टीम वसेश Eliminator 1 का winner के बीच और at the end इन दोनों ही semi-final का winner के बीच खेला जाएगा ISL Season 9 का final match और हाँ गाइस इस बार Indian Super League का जो matches है वो top European leagues जैसे La Liga, Premier League, Bundesliga, League One and Serie A की तरह vacants fixture में खेला जाएगा 2-1 matches बस without vacants हो सकते है लेकिन most matches Thursday to Sunday की भीजी conduct किया जाएगा जहाँ पर ISL का league stage चलने वाले है 7th October 2022 से लेकर 26 February 23 तक और जो play-offs है गाईस वो होंगे March 2023 में और आखिर में अगर बात किया जाएगाई Super Cup का upcoming season के बारे में तो ISL खदम होने के बात April 2023 में start होने वाले है Super Cup का upcoming champion तो चलिए आज के लिए बस इतना ही वीडियो कर अच्छे लगे तो वीडियो को एक like जरूर कर देना और अगर आप हमारी चैनल पर नए आये हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब साथ में notification बिल को on ताकि in future Indian football से रिलेटेट हरेक latest information regularly आपका हमारी चैनल पर जानने के लिए मिल जाए So signing out guys and see you again in my next video